हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं ये करेंगे हम UP B.Ed entrance 2020 के लिए। देखिए इसमें देखिए फ्रेंड्स, ये जो पिछले वाली वीडियो थी उसमें काफ़ी सारे जो कमेंट्स आ रहे थे कि इसमें जो है ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में देखिए B.Ed करने के लिए कितने परसेंट अंक होने चाहिए, उसमें जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी और हैंडीकैप और देखिए अदर स्टेट के लिए देखिए उसमें अभी हम इस पे चर्चा करेंगे। साथ ही साथ इससे पहले हम यहाँ पे अभी एक पॉइंट्स को यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप जो है बीटीसी करते हैं, देखिए अगर आप करते हैं बीटीसी या आप जो है उसमें B.Ed, तो देखिए अगर आपने बीटीसी किया है या बीटीसी करने वाले हैं तो आप जो है प्राइमरी और जूनियर, प्राइमरी और जूनियर की जो भर्ती होती है देखिए उसमें आप जा सकते हैं। अगर आपने B.Ed किया है या आप B.Ed करने जा रहे हैं तो आप जो है प्राइमरी, जूनियर, टीजीटी, पीजीटी और जो है एलटी ग्रेड की जो वैकेंसियाँ होती है आप उसमें जा सकते हैं या आप जो है इसमें शिक्षक बन सकते हैं। तो आप देखिए इसमें जो है B.Ed entrance जो एग्ज़ाम होने वाला है अप्रैल में, देखिए तो फ्रेंड्स देखिए आपके पास जो है काफ़ी समय है तैयारी के लिए, आप जो है लगातार तैयारी करते रहिए। फ्रेंड्स देखिए अगर आप जो हमारी जो फ्री से और फ्रेंड्स देखिए साथ ही साथ जो हमारा UP B.Ed entrance 2020 के लिए क्लास चलने वाला है, और तो अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स देखिए आप जो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ देखिए वहाँ पे आपको जो है प्रत्येक क्लास का जो है पीडीएफ जो है वहीं पे आपको मिल जाएगा। देखिए उसमें फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आप बात करते हैं, देखिए यहाँ पे कितना आपका जो है परसेंट मार्क्स आपका होना चाहिए। देखिए आपका जो है ग्रेजुएशन या आपका जो है इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए देखिए अलग-अलग कैटेगरी के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे हम यहाँ पे जो है इसमें जनरल के लिए, इसके बाद जो है ओबीसी, एससी और जो है यहाँ पे एसटी के लिए देखिए आपका अगर मान लीजिए आपका जो है बीए, बीकॉम या बीएससी में जो है आपका 50% मार्क्स आपके ये नहीं बन पा रहे हैं तो आप जो है उसको एमए, एमएससी या एमकॉम के आधार पे उसको जो है कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपका जो है ग्रेजुएशन में देखिए यहाँ पे जो है 50% मार्क्स आपका होना चाहिए। देखिए इसमें जनरल के लिए, ओबीसी के लिए भी जो यहाँ पे 50% मार्क्स होना चाहिए, एससी और एसटी के लिए यहाँ पे जो है 5% की जो है इनको जो है छूट दी गई है, यानी कि आपका जो है 45% मार्क्स आपका होना चाहिए बीए, बीएससी, बीकॉम में। देखिए अगर आपका बीए, बीएससी, बीकॉम में नहीं है तो आपका जो है एमए, एमएससी या एमकॉम में होना चाहिए। देखिए इसके बाद देखिए यहाँ पे जो है अदर स्टेट के लिए जो है कितने परसेंट अंक इनका होना चाहिए, तो अदर स्टेट के लिए देखिए यहाँ पे होना चाहिए इनका जो है 50% मार्क्स, क्योंकि जो अदर स्टेट के स्टूडेंट होंगे उनका जो यहाँ पे एडमिशन होगा वो होगा जनरल कैटेगरी के आधार पे। देखिए यहाँ पे और फ्रेंड्स अब यहाँ पे बात करते हैं कि फॉर्म जो है कब से इसमें जो है भरा जाएगा। देखिए फॉर्म जो भरा जाएगा इसमें जो है फरवरी के जो है फर्स्ट वीक से उम्मीद है कि फरवरी के फर्स्ट वीक से फॉर्म भरा जाएगा इसमें देखिए। और जो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम देने वाले अब की बार देखिए B A B S C B com का, तो आपका जो है फॉर्म जब आपका भरा जाएगा देखिए उसमें, तो आपका देखिए अगर मान लीजिए आप फाइनल ईयर में है B A B S C B com के, तो भी आप इस फॉर्म को जो है अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे आपका दो प्रकार की सीटें होती है, कुल मिला के दो लाख सीटें हैं पूरे यूपी के अंदर देखिए B.Ed की। तो उसमें देखिए दस हज़ार जो सीटें हैं वो है आपकी फ्री सीट, और बाकी जो एक लाख नब्बे हज़ार जो सीट होती है वो होती है देखिए यहाँ पे प्राइवेट सीट, जिनकी जो फीस होती है लगभग पचपन से साठ हज़ार होती है। और इसके बाद जो दस हज़ार सीटें होती है वो होती है बिल्कुल फ्री, जिनके जो है हाई मार्क्स या हाई रैंक आती है, अच्छे मार्क्स आते हैं, तो उनको ये जो है फ्री सीट जो है मिलती है। और इसकी जो फीस लगती है फर्स्ट ईयर की, इनकी मुश्किल से पा-, पाँच से छः हज़ार के आसपास इनकी जो है फीस होती है, बहुत कम फीस होती है। तो आप अभी से तैयारी करिए फ्रेंड्स, देखिए अच्छे से तैयारी करोगे, आपके पास देखिए ढाई से तीन महीने का आपके पास समय है, तो आप आराम से जो है फ्री सीट निकाल ले जाओगे। देखिए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स देखिए आपके जो लगभग क्वेश्चन थे इसमें जो कंप्लीट हो गए percentage को लेके, अभी भी आपका देखिए कोई क्वेश्चन हो तो आप जो है जल्दी से जो है कमेंट कर दीजिए, आपको जो है उसका रिप्लाई कर दिया जाएगा। देखिए और फ्रेंड्स देखिए जल्दी जो है क्लास है स्टार्ट हो जाएगी, तो आप जो है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और जो है चैनल को आप जो है सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स।